यूपीएससी के अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट कंटेंट पाने के लिए EG Classes को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जिससे कि नोटिफिकेशन मिलता रहे।
नमस्कार दोस्तों, EG Classes के YouTube चैनल पर आप सबका स्वागत है। यूपीएससी प्रीलिम्स 2020 के लिए करंट अफेयर्स की रिवीजन सीरीज में ये हमारा चौथा वीडियो है। पहले वीडियो में हमने नेशनल इश्यूज पर चर्चा की थी, बाद के दो वीडियोस गवर्नमेंट स्कीम से संबंधित थे क्योंकि वो बड़ा टॉपिक है। आज का जो वीडियो है, चौथा वीडियो, वो इंडियन पॉलिटी से संबंधित है। तो आज के वीडियो में साल भर में इंडियन पॉलिटी से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट घटनाएं घटित हुई हैं उन पर हम ब्रीफ में चर्चा करेंगे, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से चर्चा करेंगे। तो फिर आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, पॉलिटी फॉर यूपीएससी 2020। जो पहला टॉपिक हम आज पढ़ेंगे वो है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के बारे में। इसमें भी जो है वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए रिजर्वेशन का प्रोविजन किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, इससे आप लोग सब लोग परिचित होंगे। तो अभी ये न्यूज़ में क्यों है ये जान लेते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाल ही में सुप्रीम कोर्ट को एक सवाल के जवाब में बताया कि जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं ये पूरी तरह से उनके डिस्क्रिप्शन पर है कि ये जो 10% का रिजर्वेशन है इकोनॉमिकली बैकवर्ड लोगों के लिए जॉब्स और एडमिशन में, उसको वो देती हैं कि नहीं देती हैं। मतलब कि ये पूरी तरह से निर्णय स्टेट ले सकता है कि वो अपने यहाँ इस तरह के इस रिजर्वेशन को इम्प्लीमेंट करेगा कि नहीं करेगा। अच्छा, अब इस बारे में और अगर चर्चा करें तो 103 मतलब कि 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2019 इसको पास किया गया था। इसमें क्या किया गया कि कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 15 सबसेक्शन 6 और आर्टिकल 16 सबसेक्शन 6 ये जो है वो इसमें अमेंडमेंट किया गया और इसमें कहा गया कि जनरल कैटेगरी की जो सीट्स हैं उनमें से 10% जो है वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए देने का प्रोविजन कर दिया गया। अच्छा, आर्टिकल 15 जो है वो अब क्या कहता है? आर्टिकल 15 में अमेंडमेंट के बाद ये कहा जा रहा है कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के बेनिफिट के लिए कदम उठाने के लिए गवर्नमेंट जो है वो पूरी तरह से स्वतंत्र है। तो इसमें क्या किया गया कि 10% सीट्स, कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है वहां पर 10% सीट्स जो है वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आए हुए स्टूडेंट्स को दी जा सकती हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ में जानने के लिए ये है कि जो माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस होते हैं वहां पर ये कोटा अप्लाई नहीं करेगा। अब अगर हम आर्टिकल 16 सबसेक्शन 6 की बात करें तो ये जो है वो गवर्नमेंट को अलाउ करता है कि सारी जितनी गवर्नमेंट पोस्ट्स हैं, गवर्नमेंट की नौकरियां हैं, सरकारी नौकरियां हैं, वहां पर भी दस प्रतिशत सीट सीटें जो हैं वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लोगों के लिए दी जा सकती हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो रिजर्वेशन है ये ऑलरेडी जो 50% का रिजर्वेशन है उसके 50% का जो रिजर्वेशन का कैप है उसके ऊपर से है।
एक चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट और भी है कि सेंट्रल का जो है वो कोई भी रोल नहीं होगा ये डिसाइड करने में कि किसी स्टेट की रिजर्वेशन की पॉलिसी क्या होगी। तो इसका मतलब ये है कि स्टेट गवर्नमेंट पूरी तरह से फ्री है कि वो इस रिजर्वेशन को कैसे इंप्लीमेंट करती हैं और इसको करती हैं भी कि नहीं करती हैं, ये पूरी तरह से स्टेट्स का निर्णय होगा। तो दोस्तों इस टॉपिक में बेसिक चीज़ें यही हैं कि मतलब एक सौ हंड्रेड थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में, फिर आर्टिकल 15 सबसेक्शन 6, 16 सबसेक्शन 6, इसमें क्या प्रोविजन किए गए हैं। ध्यान रखने के लिए ये है कि आर्टिकल 15 में जो है वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की बात की गई है और 16 सबसेक्शन 6 में गवर्नमेंट जॉब्स की बात की गई है 10% का कोटा देने की। तो आइए अब अगला टॉपिक देखते हैं क्या है। हमारा अगला टॉपिक है ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये न्यूज़ में क्यों है। ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया या ओसीआई, ये कार्ड होल्डर्स जो होते हैं जिनको कि ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया कहा जाता है। सरकार ने हाल ही में कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन में इन लोगों को, ओसीआई कार्ड होल्डर्स को फंडामेंटल राइट्स की गारंटी नहीं दी गई है, मतलब कि ये फंडामेंटल राइट्स पाने के हकदार भारत में नहीं है। ये हो गया कि ये न्यूज़ में क्यों थे। अब जान लेते हैं कि ओसीआई स्कीम आखिर है क्या। तो 2005 अगस्त में 1955 के भारत के जो भारत का जो सिटीजनशिप एक्ट है उसमें अमेंडमेंट किया गया और उसमें जो है वो ओसीआई स्कीम को, ओसीआई स्कीम का प्रोविजन किया गया, मतलब कि ओसीआई कार्ड होल्डर्स को शामिल किया गया। अब जान लेते हैं कि क्या क्राइटेरिया है, किसको जो है वो ओसीआई कार्ड इशू किया जा सकता है। तो इसके लिए जो है वो मेनली तीन क्राइटेरिया दिए गए हैं। सबसे पहला, कोई भी फॉरेन नेशनल जो कि 26/1/1950, ये डेट इंपॉर्टेंट है, 26/1/1950 को भारत का नागरिक बनने के लिए एलिजिबल था, या 26/1/1950 के बाद कभी भी भारत की, भारत का नागरिक था। या तीसरा जो क्राइटेरिया है वो ये है कि 15/8/1947, ये डेट भी इंपॉर्टेंट है, 15/8/1947 के बाद ऐसी किसी भी टेरिटरी का निवासी था जो कि भारत के कंट्रोल में आई। ये तीन क्राइटेरिया हो गए जो कि जिनको ओसीआई कार्ड्स इशू किए जा सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि इस तरह के ओसीआई कार्ड होल्डर्स के जो माइनर बच्चे होते हैं, मतलब कि नाबालिग बच्चे होते हैं, 18 से कम उम्र के बच्चे होते हैं, उनको भी ओसीआई कार्ड्स इशू किया जा सकता है। एक इंपॉर्टेंट कंडीशन इसमें ये रखी गई है कि ऐसा कोई भी आदमी जो कि कभी भी पाकिस्तान या बांग्लादेश का नागरिक रहा है उसको ओसीआई कार्ड इशू नहीं किया जाएगा।
इनके बारे में जानने के लिए ये भी इम्पोर्टेंट है कि इनको वोटिंग राइट्स देश में नहीं मिले हुए हैं, साथ ही साथ इनको गवर्नमेंट जॉब्स भी नहीं दी जाती हैं। इनको फ़ायदे कुछ हैं, जैसे कि इनको मल्टीपल एंट्री के लिए वीज़ा मिलता है, इनको मल्टीपर्पज़ वीज़ा मिलता है, ये किसी भी काम के लिए देश में आ सकते हैं और लाइफ लॉन्ग वीज़ा भी इनको इशू किया जा सकता है। ये भारत में मतलब कि इनको वीज़ा इशू कर दिया जाता है, ये ज़िंदगी भर जो है उसी वीज़ा पे आ सकते हैं, ये इनको इनको फैसिलिटी दी गई है। इसके अलावा जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस होते हैं, ये एक और कैटेगरी होती है, इसके बारे में आप लोग जानते होंगे। तो नॉन रेजिडेंट इंडियंस के बराबर इनको बाकी सारे हक दिए गए हैं, जैसे कि इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, एजुकेशनल फील्ड्स में जो भी राइट्स होते हैं जो कि एनआरआईज को अवेलेबल होते हैं, वो सारे ओसीआई कार्ड होल्डर्स को भी अवेलेबल होते हैं। हाँ, लेकिन जो एग्रीकल्चरल और प्लांटेशनल प्रॉपर्टीज़ खरीदने का राइट्स एनआरआई को दिया गया है, वो ओसीआई कार्ड होल्डर्स को अवेलेबल नहीं होता है। एक फ़ायदा इनको ये भी है कि कोई बाहरी आदमी अगर देश में आता है तो उसको फॉरेन रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिस में जाके रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है। लेकिन अगर आप ओसीआई कार्ड होल्डर्स हैं तो आप जो है वो भारत में कितने भी समय के लिए स्टे करते हैं, कर सकते हैं और आपको जो है वो रीजनल रजिस्ट्रेशन ऑफिस में जाके रजिस्ट्रेशन नहीं कराना पड़ेगा। तो ये कुछ फ़ायदे जो है वो ओसीआई कार्ड होल्डरशिप के हो जाते हैं। तो ओसीआई में, ओसीआई वाले इशू में इतना पढ़ने लायक है। आइए अब अगला टॉपिक शुरू करते हैं। हमारा अगला टॉपिक है पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस से संबंधित। राफेल फाइटर जेट्स की डील की गई थी फ्रांस के साथ। इस डील के संबंध में एक ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मोशन दायर किया गया प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री के खिलाफ। अब अगर प्रिविलेज मोशन की बात करें या प्रिविलेजेस की बात करें, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की बात करें, तो दो आर्टिकल हैं जो इस सेंस में याद रखने के लिए ज़रूरी हैं। पहला है आर्टिकल 105। आर्टिकल 105 जो है वो पार्लियामेंट में प्रिविलेजेस के मुद्दे से डील करता है। वहीं आर्टिकल एक सौ चौरानवे जो है वो स्टेट लेजिस्लेचर्स में प्रिविलेजेस और उससे संबंधित मुद्दों से डील करता है। अगर हम बात करें किस तरह की प्रिविलेजेस जो हैं वो मेंबर्स को, चाहे वो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हों, चाहे वो मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हों, किस तरह के प्रिविलेजेस उनको दिए जाते हैं। सबसे पहले उनको फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन जो होता है वो उनका एब्सोल्यूट होता है। इसका मतलब ये है कि पार्लियामेंट के प्रमाइसेस में या हाउस के प्रमाइसेस में उनके द्वारा दी गई किसी भी स्पीच या किसी भी स्टेटमेंट के लिए उनको हाउस के बाहर जिम्मेदार ठहराया नहीं जा सकता है। मतलब कि अगर आप कहें कि उन्होंने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया जो कि किसी की किसी की मानहानि करता है या किसी लोगों को भड़काता है, तो इस तरह की स्पीच के लिए उनको, उनके ऊपर कोई भी केस दायर नहीं किया जा सकता है। वो इसके लिए दोषी नहीं ठहराए जा सकते हैं, क्योंकि वो उनकी प्रिविलेज है कि वो हाउस के अंदर जो भी बोलें वो बात बाहर ना जाए।
सबसे पहले तो जो है वो ये इशू हो गया। दूसरा ये होता है कि किसी भी तरह की प्रिंटिंग या स्पीच या पब्लिशिंग में उनके खिलाफ कोई भी बात, गलत बात फैलाना, ये भी जो है वो पनिशेबल होता है। ये भी उनका एक प्रिविलेज है कि उनके खिलाफ जो है वो मेंबर्स के खिलाफ, चाहे स्पीच से हो, चाहे प्रिंटिंग से हो, चाहे पब्लिशिंग से हो, कोई भी गलत बात नहीं फैलाई जा सकती। तीसरा इसमें इशू ये होता है कि प्रिविलेजेस का रीज़न क्या होता है कि पार्लियामेंट में जो उसकी वर्किंग है या लेजिस्लेटिव असेंबली की जो वर्किंग है उस पर किसी भी तरह का प्रेशर ना पड़े, कोअर्जन ना पड़े, बिना किसी दबाव के काम चल सके, इसलिए जो है प्रिविलेजेस का इस्तेमाल किया जाता है। प्रिविलेजेस से एक फ़ायदा और ये होता है कि पार्लियामेंट की जो सॉवरेंटी है वो मेंटेन रहती है। मतलब कि अगर कोई भी किसी के दबाव में काम करेगा तो उसकी वर्किंग पे इफेक्ट आएगा। इस तरह के प्रिविलेजेस जो है वो इंश्योर करते हैं कि इस तरह का कोई भी दबाव ना पड़े। प्रिविलेजेस जो हैं वो जनरली दो तरह की होती हैं, एक होती है कलेक्टिव प्रिविलेज और एक होती है इंडिविजुअल प्रिविलेज। इंडिविजुअल प्रिविलेज की अगर बात करें तो हाउस का जो सेशन होता है उसके 40 दिन पहले, उसके शुरू होने के 40 दिन पहले और उसके ख़त्म होने के 40 दिन बाद तक किसी भी मेंबर को अरेस्ट नहीं किया जा सकता है। ये एक प्रोविज़न इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ जानने के लिए है कि ये जो अरेस्ट अरेस्ट ना करने का क्लॉज है ये सिर्फ सिविल मामलों में है। अगर उनके खिलाफ क्रिमिनल मामला है तो उनको अरेस्ट किया जा सकता है। दूसरा मैंने आपको बताया इंडिविजुअल प्रिविलेज क्या है कि किसी भी कोर्ट में अपनी जो है वो पार्लियामेंट में दी गई किसी भी स्पीच के लिए उनको उनसे कोई सवाल नहीं पूछा जा सकता है। इसके साथ साथ उनको ज्यूरी सर्विस के लिए जो है वो नहीं बुलाया जा सकता है जब तक हाउस सेशन में हो। अच्छा, इसके बाद जो कलेक्टिव प्रिविलेजेस हैं उन पे बात करें तो सबसे पहली कलेक्टिव प्रिविलेज इनकी ये होती है कि अगर कोई बाहरी आदमी है तो ये चाहें तो हाउस की प्रोसीडिंग से उसको बाहर कर सकते हैं। इसके अलावा एक प्रोविजन कलेक्टिव प्रिविलेज इनका ये भी है कि जो हाउस है वो हाउस के अंदर जो भी चीज़ें होंगी, जो भी प्रोसीडिंग्स होंगी, उससे संबंधित जो भी रूल है वो पार्लियामेंट ही बनाएगा, उसको बाहर से नहीं बना जा, बनाया जा सकता। इसके अलावा एक और जो कलेक्टिव प्रिविलेज है वो ये है कि किसी भी तरह का इंक्वायरी कोर्ट के द्वारा पार्लियामेंट की किसी भी प्रोसीडिंग पर नहीं की जा सकती है। ये सारी जो है वो इंडिविजुअल और कलेक्टिव प्रिविलेजेस हो गई। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जानने के लिए यह है कि कोई भी लॉ नहीं है जो कि बताता है कि पार्लियामेंट में प्रिविलेजेस क्या-क्या हैं। तो पार्लियामेंट की जो प्रिविलेजेस हैं वो बेसिकली कहा जा सकता है कि पांच सोर्सेस पर बेस्ड होती हैं। सबसे पहला है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, जैसा कि मैंने आपको बताया आर्टिकल 105 और एक सौ चौरानवे में जो इश्यूज से डील किया गया है।
दूसरा है वेरियस लॉज ऑफ पार्लियामेंट, जो कि पार्लियामेंट खुद ही बनाता है, ये कलेक्टिव प्रिविलेज है, मैंने आपको बताया। तीसरा है रूल ऑफ बोथ हाउसेज, मतलब हाउस अपने अंदर की प्रोसीडिंग्स के लिए जो भी रूल बना रहा है वो। पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस, मतलब कि जिस तरह के ट्रेडिशंस फॉलो हो रहे हैं उनको मद्देनजर रखते हुए डिसीजंस लिए जा सकते हैं प्रिविलेज से संबंधित। साथ ही साथ जुडिशियल इंटरप्रिटेशन। ये जो है वो पांच सोर्सेज हो गए जहां से कहा जा सकता है कि प्रिविलेजेस को लिया जाता है। अब हम प्रिविलेज मोशन की अगर बात करें तो हाउस का कोई भी मेंबर अगर उसको फील होता है कि किसी भी मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने, किसी ने भी उससे कोई बात छुपाई है या हाउस से कोई बात छुपाई है, फैक्ट छुपाया है, डेटा छुपाया है, तो इस चीज के लिए वो प्रिविलेज मोशन दायर कर सकता है। यहाँ पर भी वही हुआ कि एमपीज ने कहा कि प्राइम मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर ने जो है वो कई फैक्ट्स और कई डेटा जो है वो हमसे छुपाए थे, इसीलिए उनके ऊपर ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मोशन जो है वो दायर किया जाना चाहिए। उनसे पार्लियामेंट के किसी भी मेंबर से या पार्लियामेंट एज अ होल से कोई भी डेटा ना छुपाना या कोई भी फैक्ट ना छुपाना, ये भी एक कलेक्टिव प्रिविलेजेस के अंडर में एक पॉइंट है, तो इसलिए जो है वो इस तरह का मोशन दायर किया गया। अच्छा, अगर हम बात करें कमिटी ऑन प्रिविलेज, मतलब ये जो प्रिविलेज होती है इसका इन्वेस्टिगेशन भी होता है, मतलब कि अगर प्रिविलेज मोशन किसी के खिलाफ आया है, इंट्रोड्यूस हुआ है, तो उस पर इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। ये इन्वेस्टिगेशन कौन करता है? एक कमेटी करती है दोनों हाउसेज में, मतलब लोकसभा में भी एक कमेटी है और राज्यसभा में भी एक प्रिविलेजेस कमेटी होती है जो कि इन पर डिसीजन लेती है। लोकसभा की बात करें तो इसमें पंद्रह मेंबर्स होते हैं, राज्यसभा की जो कमेटी होती है उसमें दस मेंबर्स होते हैं। लोकसभा के मेंबर्स को लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो चुनता है और राज्यसभा के मेंबर्स को राज्यसभा के जो चेयरमैन होते हैं वो चुनते हैं। तो ये कमेटीज ऑन प्रिविलेजेस की बात हो गई। तो प्रिविलेजेस से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो हमने कवर कर ली कि प्रिविलेजेस कहाँ से आती हैं, किस किस तरह की प्रिविलेजेस होती हैं, क्या क्या प्रिविलेजेस होती हैं और कमिटीज़ के बारे में हमने जानकारी ले ली। प्रिविलेजेस पर इतनी जानकारी जो है वो सफिशिएंट है। हमारा अगला टॉपिक है आंध्रा प्रदेश में लेजिस्लेटिव काउंसिल को अबॉलिश कर दिया गया। लेजिस्लेटिव काउंसिल मतलब आंध्र प्रदेश की जो अपर हाउस था स्टेट का, उसको अबॉलिश कर दिया गया। तो इसके बारे में जान लेते हैं। आर्टिकल 169 सबसेक्शन 1 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ये ये कहता है कि स्टेट असेंबलीज, किसी भी स्टेट की स्टेट असेंबलीज अपने असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास कर सकती हैं जिसमें वो कह सकती हैं कि हम एक हाउस मतलब कि लेजिस्लेटिव काउंसिल अपने स्टेट में बनाना चाहते हैं या उसको हटाना चाहते हैं। ये दोनों केसेस में आर्टिकल 169 सबसेक्शन ए के तहत असेंबली जो है वो एक रेजोल्यूशन पास कर सकती है।
ऐसा करने पर अगर इस तरह का रेजोल्यूशन पास हो जाता है तो पार्लियामेंट जो है वो एक एक्ट के तहत, एक एक्ट के द्वारा इस प्रोविजन को इम्प्लीमेंट कर सकती है। मतलब कि पहले जो है वो स्टेट असेंबली एक रेजोल्यूशन पास करेगी और पार्लियामेंट बाद में एक्ट बना के लेजिस्लेटिव असेंबली को अबॉलिश कर देगी या क्रिएट कर देगी, जो भी केस है। अच्छा, ये जो रेजोल्यूशन होता है जो स्टेट असेंबली में पास किया जाता है, इसको स्पेशल मेजॉरिटी से पास किया जाना होता है। स्पेशल मेजॉरिटी आप लोग जानते होंगे कि majority of the total membership of the house and a majority of not less than two third of the members of the assembly present and voting. ये जो है वो स्पेशल होती है, स्पेशल मेजॉरिटी होती है। स्पेशल मेजॉरिटी के साथ जो है वो रेजोल्यूशन को पास होना चाहिए। जब ये रेजोल्यूशन पास हो जाता है तो ये पार्लियामेंट के पास जाता है, पार्लियामेंट जो है वो इसको एक्ट में कन्वर्ट कर देता है। पार्लियामेंट में ये रेजोल्यूशन पास होने के लिए, इस तरह का एक्ट पास होने के लिए स्पेशल मेजॉरिटी की नहीं ज़रूरत होती, वहाँ पर सिंपल मेजॉरिटी में काम हो जाता है। इस तरह का जो एक्ट होता है वो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो नहीं माना जाता है। तो इसमें जो है वो इस टॉपिक में जानने के लिए यही है कि आर्टिकल 169 सबसेक्शन ए क्या कहता है, स्टेट कैसे जो है वो प्रोविजन कर सकता है, कैसे जो है वो अप्लाई कर सकता है लेजिस्लेटिव काउंसिल के अबॉलिशन या क्रिएशन के लिए, और उसके बाद जो है वो पार्लियामेंट क्या करता है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि जानना ज़रूरी है कि कौन-कौन से स्टेट्स हैं जहाँ पर कि अभी अपर हाउस है, मतलब कि लेजिस्लेटिव काउंसिल है। तो इस तरह के छह स्टेट्स हैं बेसिकली। पहला है आंध्र प्रदेश, जहाँ पर कि इसको अबॉलिश करने का जो है वो मोशन पास किया जा चुका है। दूसरा है तेलंगाना, फिर उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र और कर्नाटका। ये छह स्टेट्स हैं जहाँ पर कि लेजिस्लेटिव काउंसिल मौजूद है। इस टॉपिक में दोस्तों इतना ही। अगला टॉपिक हम लोग करते हैं। हमारा अगला टॉपिक है लीडर ऑफ ऑपोजिशन। ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी इस बार जो लोकसभा का इलेक्शन हुआ था उसमें कोई भी पार्टी ऐसी नहीं रही जिसको कि 10% जो कि स्ट्रेंथ हाउस में पा पाई हो। ये जो है वो क्राइटेरिया है, अगर किसी पार्टी को 10% जो है वो स्ट्रेंथ नहीं मिलती है तो वो जो है वो लीडर ऑफ, उसको अपोजिशन पार्टी नहीं माना जा सकता। और अगर 10% स्ट्रेंथ मिल जाती है तो ये अपोजिशन पार्टी हो जाती है और इस अपोजिशन पार्टी का एक लीडर हो जाता है, तो उसको लीडर ऑफ अपोजिशन कहते हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन की बात करें तो इसकी जो पावर्स होती हैं वो salaries and allowances of leaders of opposition in parliament act है 1977 का, वहाँ से आती हैं। प्रोविजन क्या है कि जो स्पीकर होता है लोकसभा का या राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है, वो उसको राइट है कि वो डिसाइड कर सकता है कि कोई पार्टी जिस सरकार ने, जिस पार्टी ने सरकार बनाई है उसके अलावा जो दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है वो अपोजिशन पार्टी होती है, उसका लीडर जो है वो कौन होगा ये चुनने का हक जो है वो, मतलब वो डिसाइड तो एक्चुअली जो है वो जो सेकंड वाली पार्टी है वो करती है, लेकिन उसको नॉमिनेट फाइनली जो है वो स्पीकर या चेयरमैन करते हैं। अच्छा, लेकिन इसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ज़रूरी नहीं है कि आ, किसी को भी जो है वो किसी को जिसको दूसरी पार्टी चुने उसको जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया जाए। रीज़न ये है कि एक कंडीशन रखी गई है, वन टेंथ जो कोरम होता है वो रिक्वायर्ड होता है लीडर ऑफ अपोजिशन या अपोजिशन पार्टी कहलाने के लिए। मतलब कि हाउस की दस प्रतिशत जो है वो सीट्स अगर किसी पार्टी को मिलती है तो उस पार्टी का लीडर जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन कहलाता है। अगर ये इतनी सीट्स नहीं मिलती हैं तो उनको जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन कहलाने का या अपोजिशन पार्टी कहलाने का हक नहीं होता है। लीडर ऑफ अपोजिशन के बारे में बात करें तो इनकी जो रैंक होती है वो कैबिनेट मिनिस्टर के बराबर होती है। साथ ही साथ जो है वो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैनल्स जो हाउस के होते हैं उसके मेंबर्स होते हैं। जैसे कि आ, कई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होती हैं, चाहे वो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर हो, सीबीआई डायरेक्टर हो, लोकपाल हो, इन सबको चुनने के लिए जो कमिटीज़ बनती हैं उनके मेंबर्स जो है वो लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं। तो इम्पोर्टेंट पोस्ट है, कैबिनेट से कैबिनेट मिनिस्टर की रैंक होती है। लेकिन इस बार जो है वो वन टेंथ कोरम ना मिलने के कारण किसी को भी लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं मनोनीत किया जा सका। ये लीडर ऑफ अपोजिशन में दोस्तों जानने के लिए इतना है। आइए अब अगला टॉपिक देखते हैं क्या है। अगला टॉपिक है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। न्यूज़ में क्यों है? हाल ही में प्रेसिडेंट ने एक पिटिशन को रिजेक्ट किया जहां पर कि Delhi में Delhi असेंबली के कुछ एमएलएज को डिस्क्वालीफाई करने का डिमांड की गई थी। डिस्क्वालीफाई करने के लिए जो ग्राउंड था वो ये था कि ये ऑलरेडी जो है वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड करते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या होता है। संविधान के दो अनुच्छेद हैं, आर्टिकल 102 सबसेक्शन 1 और आर्टिकल 191 सबसेक्शन 1। ये दो जो अनुच्छेद हैं ये डिसाइड करते हैं, ये डील करते हैं ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पे होने के कारण डिस्क्वालिफिकेशन के मुद्दों से। मतलब कि अगर कोई आदमी, कोई मेंबर जो है वो ऑलरेडी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट पे है या किसी ऐसी पोस्ट पर है जो कि जिसको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के अंतर्गत माना जाता है, तो ऐसे मामले में इस तरह के मेंबर्स को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है पार्लियामेंट में आर्टिकल 102 सबसेक्शन 1 के अंतर्गत और स्टेट असेंबलीज में आर्टिकल 191 सेक्शन सबसेक्शन 1 के अंतर्गत।
इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जानने के लिए ये है कि दोनों ही आर्टिकल्स में या रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट क्या है ये डिफाइन नहीं किया गया है। इस मामले में दो केसेस हैं जिनकी बार-बार चर्चा की जाती है। सबसे पहला है प्रद्युत बारदोलोई वर्सेस स्वपन राय का केस, ये 2001 का केस था। इसमें जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ टेस्ट डिसाइड किए कि किस बेसिस पर कहा जा सकता है कि कोई आदमी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड कर रहा है। सबसे पहला टेस्ट है कि क्या वो पोस्ट जिस पर वो है उसको गवर्नमेंट द्वारा, मतलब कि उस पोस्ट पर उसको गवर्नमेंट द्वारा अपॉइंट किया गया है। दूसरा ये है कि क्या गवर्नमेंट को राइट है उस आदमी को उस पोस्ट से हटाने का या उस पर रखने का। तीसरा जो टेस्ट है वो ये है कि उस आदमी की जो रेम्यूनरेशन है, मतलब कि जो आ, पैसे या मतलब सैलरी या प्रॉफिट्स, मतलब पर्क्स मिलती हैं नौकरी की, क्या वो सरकार देती है। उसके बाद जो है वो क्या गवर्नमेंट का उनकी परफॉर्मेंस, उनकी जॉब परफॉर्मेंस पर कंट्रोल है। ये सारे टेस्ट जो है वो प्रद्युत बारदोलोई और स्वपन रॉय के केस में दिए गए थे। इसके अलावा एक केस इसमें और इम्पोर्टेंट है, वो है Jaya Bachchan versus Union of India. इसमें जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने एक सिंपल सी डेफिनेशन दी थी कि an office which is capable of yielding a profit और पिक्यूनियरी गेन, मतलब कि ऐसे किसी भी पोस्ट को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कहा जा सकता है जिससे कि उस पर विद्यमान कोई भी व्यक्ति फ़ायदा ले सकता है, चाहे वो मॉनेटरी हो चाहे किसी भी तरह का फ़ायदा हो, अगर वो फ़ायदा ले सकता है तो उसको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कहा जा सकता है। तो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में दोस्तों यही है कि होता क्या है, कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं। दो इंपॉर्टेंट केसेस हैं, प्रद्युत बारदोलोई और स्वपन राय का, और जया बच्चन और यूनियन, यूनियन ऑफ इंडिया का। इस पे हमने चर्चा कर ली। अब आइए अगला टॉपिक देखते हैं क्या है हमारा। हमारा अगला टॉपिक है inner line permit for Manipur. हाल ही में मणिपुर की स्टेट गवर्नमेंट ने एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया है जहां पर कि वो ट्रैवलर्स को इनर लाइन परमिट इशू करेगा ऑनलाइन मोड से। इनर लाइन परमिट के बारे में बात कर लेते हैं। इनर लाइन परमिट जो है वो एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट है जो कि भारत के नागरिकों को ऐसे स्टेट्स में जाने और रुकने की परमिशन देता है जहां पर इनर लाइन परमिट सिस्टम चल रहा है। ये स्टेट्स जो है वो चार हैं इस तरह के, एक है अरुणाचल प्रदेश, एक है नागालैंड, एक है मणिपुर और मिजोरम। ये चार स्टेट्स हो गए। यहाँ पर जो है वो इनर लाइन परमिट भारत में अभी लागू किया गया है। इनर लाइन परमिट की बात हो रही है तो यहीं पर एक पॉइंट और आता है, एक टॉपिक और आता है, प्रोटेक्टेड एरिया परमिट। तो प्रोटेक्टेड एरिया परमिट जो है वो फॉरेनर्स को इशू किया जाता है टूरिस्ट प्लेस पे विजिट करने के लिए, और इनर लाइन परमिट जो है वो डोमेस्टिक ट्रैवलर्स को दिया जाता है।
इंपॉर्टेंट ये है कि इनर लाइन परमिट के बिना इन चारों स्टेट्स में बाहर का कोई भी नागरिक न जा सकता है, न वहाँ पर रह सकता है। इनर लाइन परमिट में जितना समय स्टे के लिए प्रोवाइडेड है उतने ही समय के लिए रहा जा सकता है। अगर ये बात करें कि इसका जन्म कहाँ से हुआ इस प्रोविजन का, तो कहा जाता है कि Bengal Eastern Frontier Regulation Act था 1873 का। ये जो है वो ब्रिटिशर्स ने शुरू किया था और वो ब्रिटिशर्स चाहते थे कि कुछ एरियाज हैं वहाँ पर उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट हैं, उनको बचाने के लिए इस तरह का एक सिस्टम होना चाहिए जहाँ पर कि बिना उनकी परमिशन के बाहर का कोई भी आदमी वहाँ पर ना आ सके, वहाँ पर ट्रेडिंग ना कर सके। ये प्रोविजन जो है वो चाहते थे इंट्रोड्यूस करना, इसीलिए उन्होंने Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 शुरू किया। इसी दिशा में, इसी आइडिया के साथ जो है वो इनर लाइन परमिट सिस्टम आगे जाके लागू कर दिया गया। इसके पीछे का जो बेसिक आइडिया है इनर लाइन परमिट का वो ये है कि जो लोकल जनता है वहाँ की, किसी भी जगह की, उसका जो लोकल उसके इंटरेस्ट है, इकोनॉमिक इंटरेस्ट है, उनको बचाने के लिए इस तरह के प्रोविजंस किए जाते हैं। ये जो इनर लाइन परमिट होती है ये स्टेट गवर्नमेंट इशू करती है। ये जो है वो ऑनलाइन भी मिल सकता है, फिजिकली आप वहाँ पर जाके भी इनर लाइन परमिट ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इनर लाइन परमिट में आपके ट्रैवल की डेट, आप कब जाएंगे कब आएंगे, कितने दिन का स्टे होगा, ये सारी चीज़ें मेंशन्ड होती हैं। वीज़ा की तरह एक तरह से होता है। और जितना समय उसमें मेंशन्ड है उससे ज़्यादा आप उन स्टेट्स में नहीं रुक सकते, उनसे ज़्यादा उन स्टेट्स में रुकना जो है वो क्राइम हो जाता है। तो इनर लाइन परमिट सिस्टम ये है। न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि मणिपुर ने एक ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया है। रिवीजन के लिए एक बार बता दूं कि चार स्टेट हैं, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम, जहां पर कि इनर लाइन परमिट सिस्टम मौजूद है। Inner line permit system domestic travellers के लिए होता है और प्रोटेक्टेड एरिया परमिट जो है वो फॉरेन ट्रैवलर्स के लिए होता है, फॉरेनर्स जो होते हैं उनके लिए होता है। तो इनर लाइन परमिट में ये सारी चीज़ें कवर हो गई। अब आइए अगला टॉपिक अपना शुरू करते हैं। हमारा अगला टॉपिक है इंटरस्टेट काउंसिल से संबंधित। इंटरस्टेट काउंसिल को हाल ही में रिकंस्टिट्यूट किया गया है, इसलिए न्यूज़ में आया था। इसके बारे में जान लेते हैं कि आर्टिकल 263 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो प्रोविजन करता है इंटरस्टेट काउंसिल के एस्टैब्लिशमेंट का। इसके बात करें कि ये इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो सरकारिया कमीशन जो था सेंट्रल स्टेट रिलेशंस पर, उसने रिकमेंड किया था कि एक इंटरस्टेट काउंसिल होना चाहिए स्टेट्स और सेंटर के बीच में और और स्टेट्स के बीच में आपस में भी संबंधों को अच्छा रखने के लिए, संबंधों को और ट्रेड को सुचारू रूप से चलाने के लिए काउंसिल होना चाहिए। उसी रिकमेंडेशन के आधार पर ये जो है वो इंटरस्टेट काउंसिल शुरू किया गया था।
इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये रिकमेंडेटरी बॉडी है, मतलब कि ये सिर्फ जो है वो सलाह दे सकती है। किन मामलों में सलाह देती है? Inter state relation, centre state relation और सेंटर और यूनियन टेरिटरीज के बीच में जो रिलेशंस हैं वो कैसे गाइड होंगे, क्या प्रिंसिपल्स होंगे, इन बारे में जो है वो सलाह इंटर स्टेट काउंसिल देती है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसका काम होता है स्टेट्स और सेंटर के बीच में या स्टेट्स और स्टेट्स के बीच में, सेंटर और यूनियन टेरिटरीज के बीच में कोऑर्डिनेशन मेंटेन करना। ये परमानेंट नहीं है, परमानेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी ये नहीं है। इसके अगर स्ट्रक्चर की बात करें, कैसे कौन-कौन इसमें होता है, तो इसके चेयरमैन जो है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। इसमें जो है वो सारे स्टेट्स के चीफ मिनिस्टर इंक्लूडेड होते हैं। ऐसी यूनियन टेरिटरीज जहाँ पर कि लेजिस्लेटिव असेंबलीज बनाई गई हैं उनके चीफ मिनिस्टर होते हैं। ऐसी यूनियन टेरिटरीज जहाँ पर कि लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है उनके एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। सेंट्रल कैबिनेट के छः मंत्री इसमें होते हैं, जिसमें कि होम मिनिस्टर भी होते हैं और बाकी जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको प्राइम मिनिस्टर द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंटरस्टेट काउंसिल के बारे में हमने कवर कर ली। इंपॉर्टेंट ये है कि आर्टिकल 263 के अंदर में है, सरकारी या कमीशन का नाम इसमें ज़रूरी है, परमानेंट बॉडी नहीं है, सिर्फ रिकमेंडेटरी है। स्टेट्स और सेंटर के बीच में, स्टेट्स और स्टेट्स के बीच में रिलेशन पर ये सिर्फ रिकमेंडेशन दे सकती है। इसके मेंबर्स कौन-कौन होंगे उस पर भी हमने चर्चा कर ली। प्राइम मिनिस्टर जो है वो इसके चेयरमैन होते हैं, ये ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इंटरस्टेट काउंसिल के बारे में कवर हो गई। आइए अब देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। अब हम बात करेंगे दादर नगर हवेली और दमन दीव के मर्जर के बारे में। मतलब कि अभी हाल ही में Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu merger of union territories act 2019 pass किया गया। इसके, इस एक्ट के जरिए क्या किया गया, दादर नगर हवेली और दमन दीव इन दोनों को मर्ज करके एक यूनियन टेरिटरी बना दी गई। कैसे किया गया? कॉन्स्टिट्यूशन का जो पहला शेड्यूल है उसको अमेंड किया गया और वहां पर जो है वो ये प्रोविजन इंट्रोड्यूस कर दिया गया। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर पहला शेड्यूल अमेंड करके उसमें कोई प्रोविजन जोड़ा जाता है तो उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो कि आर्टिकल 368 में होता है उसके अंतर्गत जो है वो ये प्रोविजन नहीं आता है। अच्छा, अब इस बारे में अगर डिटेल में बात करें तो आर्टिकल 240 सबसेक्शन 1 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो कहता है कि प्रेसिडेंट को यूनियन, कुछ यूनियन टेरिटरीज जिसमें कि दादर नगर हवेली और दमन दीव शामिल है, इनके बारे में रिकमेंड, इनके बारे में रेगुलेशंस बनाने का हक है। ये जो एक्ट है उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस का मर्जर ऑफ यूनियन टेरिटरीज का, ये इस आर्टिकल को अमेंड करता है और इनको जो है वो यहाँ पर आ, दो यूटीज की जगह, मतलब दो यूनियन टेरिटरीज की जगह एक यूनियन टेरिटरी बना देता है। इसके अलावा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1950 जो है वो उसका फर्स्ट शेड्यूल दोनों, इन दोनों यूनियन टेरिटरीज में एक एक सीट प्रोवाइड करता है। ये जो अमेंडमेंट एक्ट है, इस अमेंडमेंट से ये प्रोविजन हटा दिया गया और इस एक जो नई यूनियन टेरिटरी बनी है उसके लिए दो सीट्स जो है वो प्रोवाइड कर दी गई। इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें ये भी है कि बॉम्बे हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन जो है वो ये जो नई यूनियन टेरिटरी बनी है इस पर रहेगा। अच्छा, अब इस प्रोविजन के साथ, इस अमेंडमेंट के साथ जो है वो भारत में आठ यूनियन टेरिटरीज हो गई हैं। कौन-कौन सी हैं? अंडमान निकोबार आइलैंड्स, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़, लद्दाख, दादर एंड नगर हवेली एंड दमन एंड दीव, ये पूरी एक हो गई। फिर लक्षद्वीप, Delhi और पौंडीचेरी। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है, जान लीजिए कि Delhi, पौंडीचेरी और जम्मू कश्मीर में जो है वो लेजिस्लेचर्स हैं, बाकी में लेजिस्लेचर्स, लेजिस्लेचर्स नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटर्स यहाँ पर काम करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो कवर हो गई। इंपॉर्टेंट चीज़ में जानने के लिए ये है कि पहले शेड्यूल में चेंजेस करके इसको, इस प्रोविज़न को इंट्रोड्यूस किया गया है। पहले शेड्यूल में जो अमेंडमेंट होता है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की श्रेणी में नहीं डाला जाता है। ज़रूरी चीज़ ये भी है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में अमेंडमेंट करके इस पूरी एक यूनिट टेरिटरी को दो सीट दे दी गई है। बॉम्बे हाई कोर्ट का जुरिस्डिक्शन बरकरार है। अभी जो है वो आठ यूनियन टेरिटरीज हो गई हैं, उनमें से जो है वो तीन में लेजिस्लेचर्स हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो इंपॉर्टेंट थी, ये कवर हो गई। अब आइए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। अगला टॉपिक है जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। न्यूज़ में है, न्यूज़ में किस लिए है? पार्लियामेंट ने हाल ही में एक लेजिस्लेशन पास किया जहां पर कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की स्ट्रेंथ जो कि अभी तक इकतीस थी उसको बढ़ा करके चौंतीस कर दिया गया है, including the chief justice of India. इसलिए जो है वो ये न्यूज़ में थी। अगर इस इशू पर बात करें तो ओरिजिनली जो आर्टिकल 124 था उसमें जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या आठ थी, मतलब कि एक चीफ जस्टिस और सात जो है वो उनके अलावा जजेस। इसके बाद जो है वो आर्टिकल 124 सबसेक्शन एक जो है वो पार्लियामेंट को शक्ति देता है कि वो जो है वो जजेस की संख्या को बढ़ा सकती है अगर उसको ज़रूरी लगता है तो। पार्लियामेंट ने the supreme court number of जजेस एक्ट 1956 के थ्रू जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जजेस की संख्या को 10 कर दिया था पहले की आठ से। उसके बाद इस एक्ट को जो है वो 2009 में फिर से अमेंडमेंट अमेंड किया गया, जहां पर कि इसको इकतीस कर दिया। इस संख्या को 25 हो गई थी तो उससे 25 से इकतीस तक कर दिया गया। अभी जो है वो जो एक्ट पास हुआ है उसमें इस संख्या को इकतीस से भी बढ़ा के चौंतीस कर दिया गया है। तो इसलिए ये इशू न्यूज़ में था। इसमें इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 124, आर्टिकल 124 सबसेक्शन 1 और सुप्रीम कोर्ट नंबर ऑफ जजेस एक्ट 1956। ये सारी चीज़ें थी, इसमें हमने कवर कर ली। अब आइए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। हमारा अगला टॉपिक है बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट।
हमारे वाइस प्रेसिडेंट ने एक सजेशन दिया हाल ही में सुप्रीम कोर्ट को, उसमें कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जो है वो रीजनल ब्रांचेस जो है वो बेंचेस सेटअप की जानी चाहिए। अभी तक जैसा कि आप लोग जानते हैं सुप्रीम कोर्ट सिर्फ जो है वो Delhi में बैठता है, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट ने सजेशन दिया है कि सुप्रीम कोर्ट की कुछ रीजनल बेंचेस भी होनी चाहिए। इसके बारे में और डिटेल में चर्चा करें तो आर्टिकल 130 जो कॉन्स्टिट्यूशन का है वो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक से ज़्यादा जगहों पर भी सिटिंग कर सकती है, मतलब बैठ सकती है Delhi के अलावा, अगर चीफ जस्टिस ऐसा ऑर्डर देता है तो। और ऐसा ऑर्डर देने से पहले उसके लिए प्रेसिडेंट का अप्रूवल लेना ज़रूरी है, मतलब कि प्रेसिडेंट के अप्रूवल और चीफ जस्टिस के अप्रूवल के बाद जो है वो हाई सुप्रीम कोर्ट की बेंच को स्थापित किया जा सकता है। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ऐसा करने के लिए किसी भी तरह के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का सहारा नहीं लेना पड़ेगा। लॉ कमीशन ने बहुत पहले रिकमेंडेशन किया था कि सुप्रीम कोर्ट को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देना चाहिए। पहला जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट हो, दूसरा जो है वो नेशनल कोर्ट ऑफ अपील हो। सुप्रीम कोर्ट ने भी 1986 में ही कहा था कि एक जो है वो नेशनल कोर्ट ऑफ अपील बनना चाहिए जिसकी रीजनल बेंचेज हों चेन्नई, मुंबई और कोलकाता में। इसके अलावा वी वसंत कुमार केस था 2016 का, जिसमें कि उसने इसी चीज़ को फिर से रीइटरेट किया था कि एक नेशनल कोर्ट ऑफ अपील होना चाहिए। क्या कहा गया था, जो नेशनल कोर्ट ऑफ अपील हो उसकी रीजनल ब्रांचेज होनी चाहिए चेन्नई, मुंबई और कोलकाता में। और ये जो है वो जो लोकल हाई कोर्ट्स हैं उनके डिसीजंस या ट्रिब्यूनल के डिसीजंस, चाहे सिविल, क्रिमिनल, लेबर, रेवेन्यू किसी भी मामले में हो, उनके लिए एक अपील कोर्ट का काम करेगा। इसके अलावा जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच हो वो Delhi में बैठे, वो सिंगल हो, और जो नेशनल कोर्ट ऑफ अपील हो उसकी बेंचेस होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इस टॉपिक में कवर होती हैं। इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, सबसे पहले कि आर्टिकल 130 क्या कहता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो और ज़्यादा बेंचेस बना सकती है, Delhi के अलावा भी बैठ सकती है। लॉ कमीशन की रिकमेंडेशन थी। उसके अलावा जो है वो वी वसंत कुमार 2016 का केस था जहां पर कि दो तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और नेशनल कोर्ट ऑफ अपील की बात की गई थी। ये सारी चीज़ें इस टॉपिक में इंपॉर्टेंट है। आइए अब देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। अब हम बात करेंगे ग्राम न्यायालय के बारे में। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने सारे स्टेट्स को डायरेक्ट किया है कि डायरेक्शन के एक महीने के अंदर अंदर ग्राम न्यायालयों को स्टैब्लिश करने के लिए नोटिफिकेशन जारी किए जाएं। इसके साथ ही साथ जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को भी जो है कहा, हाई कोर्ट्स को भी कहा है कि इस प्रोसेस को एक्सपेडाइट करने के लिए, इसमें तेज़ी लाने के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स की मदद करें। इसके बारे में और बात करें तो 114वीं जो रिपोर्ट थी लॉ कमीशन के 1986 की, उसमें कहा गया था कि ग्राम न्यायालय जो कि मोबाइल विलेज कोर्ट्स होते हैं उनको स्टैब्लिश किया जाना चाहिए।
इनको स्टैब्लिश करने के पीछे रीज़न दिया गया था कि सोसाइटी का जो सबसे मार्जिनलाइज्ड तबका है, जो सबसे छोटा तबका है, जो पिछड़ा तबका है, उसको जस्टिस प्रोवाइड करना जो है वो इसका लक्ष्य था। इसके अलावा जो जस्टिस देने में डिले होती है उसको कम करना, साथ ही साथ जो हायर जुडिशरी है उसका जो वर्कलोड है उसको कम करना, इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ग्राम न्यायालय को स्थापित करने का निर्णय लिया गया था। ग्राम न्यायालय एक्ट 2008 जो है वो 2 अक्टूबर 2009 को इम्प्लीमेंट हुआ था। ये माना जा रहा था कि लगभग 5000 ग्राम न्यायालय जो है वो सेटअप किए जाएंगे इस एक्ट के अंतर्गत। सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1400 करोड़ रुपए का प्रोविजन भी इसमें कर दिया था। लेकिन आज तक सिचुएशन ये है कि मात्र 11 स्टेट्स ऐसे हैं जिन्होंने स्टेप्स उठाए हैं नोटिफाई नोटिफाई करने के लिए ग्राम न्यायालयों को। देश में मात्र 208 ग्राम न्यायालय जो है फंक्शनिंग है और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में तो एक भी ग्राम न्यायालय नहीं है। इसी सब चीज़ों को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन जारी किया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं ग्राम न्यायालय आखिर होते क्या हैं। तो ग्राम न्यायालय को जो है वो मैंने आपको पहले बताया मोबाइल विलेज कोर्ट्स होती हैं। इनको हर पंचायत या ग्रुप ऑफ पंचायत के लिए जो है वो स्टैब्लिश किया जाता है। इस ग्राम न्यायालय का क्षेत्राधिकार या ज्यूरिसडिक्शन कितना होगा, एरिया कितना होगा, बाउंड्री कितनी होगी, इसका निर्णय जो है वो स्टेट गवर्नमेंट लेती है। स्टेट गवर्नमेंट इस मामले में जो है वो हाई कोर्ट से कंसल्ट करती है। ये जो है वो ग्राम न्यायालय स्टैब्लिश होने के बाद मोबाइल कोर्ट्स होल्ड करता है, जो कि अपने ज्यूरिसडिक्शन के अंदर सारे मामलों को डिसाइड कर सकता है। इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जानने के लिए ये है कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो एक न्यायाधिकारी नाम से एक प्रिसाइडिंग ऑफिसर को नियुक्त करती है। ये जो न्यायाधिकारी होता है इसको judicial magistrate of the first class बनने के लिए जो क्राइटेरिया चाहिए वो क्राइटेरिया इसके पास होना चाहिए, तभी उसको न्यायाधिकारी के पद पर स्थापित किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें जो है वो एस सी एस टी और वुमेन के लिए रिप्रेजेंटेशन का प्रोविजन भी किया गया है। साथ ही साथ इसका जो जुरिस्डिक्शन होता है उसके बारे में बात कर लें तो इनका जो है वो क्रिमिनल भी जुरिस्डिक्शन होता है और सिविल भी, मतलब कि ये क्रिमिनल मामले भी देख सकते हैं और सिविल मामले भी देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो ग्राम न्यायालय के बारे में जानने लायक हैं। इसके अलावा ये भी है कि जो ग्राम न्यायालय होते हैं इनके जजमेंट के अगेंस्ट जो है वो अपील की जा तक, जा सकती है सेशंस कोर्ट में, मतलब कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में इस, इस मामले में इन न्यायालयों के खिलाफ अपील की जा सकती है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें जानने लायक हैं। ग्राम न्यायालय होते क्या हैं, 114वीं रिपोर्ट में कहा गया था, रिकमेंडेशन इसका दिया गया था।
उसकी बाउंड्रीज कैसे निर्धारित होती हैं, प्रिसाइडिंग ऑफिसर, न्यायाधिकारी, उसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, ज्यूरिसडिक्शन क्या है, ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें इंपॉर्टेंट है, ये हमने इसमें कवर कर ली। अब आइए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। अब हम बात करेंगे क्यूरेटिव पिटिशन के बारे में। क्यूरेटिव पिटिशन दोस्तों बहुत ज़्यादा चर्चा में था इस समय। क्यूरेटिव पिटिशन और रिव्यू पिटिशन जो है वो दोनों चर्चा में थे। क्यूरेटिव पिटिशन थोड़ा सा नया टॉपिक है, इसलिए जो है वो इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। न्यूज़ में क्यों था? निर्भया केस अभी हुआ था, निर्भया केस पर जजमेंट आया जिसमें कि दोषियों को फांसी दे दी गई, तो इसमें जो है वो दोषियों द्वारा क्यूरेटिव पिटिशन दायर किया गया था, तो इसलिए जो है वो ये खबरों में था, बहुत ज़्यादा खबरों में था। तो अब आइए देख लेते हैं क्यूरेटिव पिटिशन होता क्या है। तो जो क्यूरेटिव पिटिशन का कॉन्सेप्ट था उस मामले में एक केस है, कोर्ट केस है सुप्रीम कोर्ट का, वो इंपॉर्टेंट है। केस का नाम था रूपा अशोक हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा केस। ये 2002 का केस था। इस कोर्ट में सवाल ये था कि क्या किसी अग्रीव्ड आदमी को, पीड़ित आदमी को कोर्ट के डिसीजन आने के बाद, मतलब फाइनल डिसीजन आने के बाद उसकी सुनवाई हो सकती है कि नहीं, मतलब कि उसके पास और कोई रास्ता है बचने का अगर फाइनल डिसीजन आ चुका है तो। इस प्रोविजन का जो पावर है माना जाता है वो आर्टिकल 145 से लिया जाता है। 145 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है कि वो अपने खुद के जजमेंट को रिव्यू कर सकता है, उस पर फिर से एक बार नज़र डाल सकता है। तो आर्टिकल 145 में दी गई पावर्स के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटिशन दायर की जा सकती है। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसका लक्ष्य क्या होता है। इसका लक्ष्य होता है कि जस्टिस, मतलब कि मिसकैरेज ऑफ जस्टिस जो हो रहा है उसको अवॉइड किया जाए। मेन लक्ष्य इसका ये होता है। अच्छा, क्यूरेटिव पिटिशन और रिव्यू पिटिशन में बहुत बारीक अंतर ये होता है कि रिव्यू पिटिशन जो होता है वो तो लीगल पॉइंट्स पे होता है, मतलब कि उस केस में वकील जो है वो दलीलें रखते हैं कि ये ये कारण है जिनकी वजह से मुवक्किल को सज़ा नहीं दी जानी चाहिए, कम दी जानी चाहिए। लेकिन जो क्यूरेटिव पिटिशन होता है वो इसलिए होता है कि वहाँ पर वकील साबित करने की कोशिश करते हैं कि डिसीजन में violation of principles of natural justice हुआ है। इसमें कहा यह जाता है कि हमारे मुवक्किल की बात नहीं सुनी गई, जो बेंच थी वो पहले से बायस्ड थी, बेंच ने पहले से ही डिसीजन ले लिया था हमारी दलील सुनने के पहले। तो इसमें लीगल पॉइंट्स पर चर्चा नहीं होती, इसमें प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस पर चर्चा होती है कि उनके जो मुवक्किल के राइट्स थे उनको जो है वो नहीं दिए गए। तो इस इस टॉपिक पर जो है वो क्यूरेटिव पिटिशन दायर किया जाता है, ना कि लीगल पॉइंट्स पर। तो इसमें जो है वो क्या होता है कि यहाँ पर पहले जो है वो तीन सीनियर मोस्ट जो जजेस होते हैं उनकी एक बेंच होती है, वो डिसाइड करती है कि क्यूरेटिव पिटिशन जो है वो वैलिड है कि नहीं है। इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह भी है कि अगर क्यूरेटिव पिटिशन वैलिड नहीं पाया जाता है तो, और यह कोर्ट पाती है कि जो क्यूरेटिव पिटिशन दायर किया गया है वो कोर्ट का टाइम वेस्ट कर रहा है या वो सिर्फ टाइम बिताने के लिए दायर किया गया है, तो कोर्ट ऐसे मामलों में मामलों में पेनाल्टी भी लगा सकती है वकील के ऊपर और मुवक्किल के ऊपर। तो क्यूरेटिव पिटिशन जो है वो ये सारी चीज़ें इसमें होती हैं। अच्छा, इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट ये भी जानने लायक है कि क्यूरेटिव पिटिशन पर जो निर्णय होता है वो एक चैम्बर में लिया जाता है, मतलब कि ओपन कोर्ट में इसमें डिसीजन नहीं होता है। जो जजेस होते हैं वो एक सीक्रेट चैम्बर, सीक्रेट चैम्बर नहीं कहेंगे, मतलब कि एक कोर्ट से हट के एक चैम्बर में डिसीजन लेते हैं, ये ओपन कोर्ट में नहीं होता है। हाँ, लेकिन अगर वकील द्वारा रिक्वेस्ट किया जाए कि ओपन कोर्ट में क्यूरेटिव पिटिशन की चर्चा हो तो ऐसा किया जा सकता है, लेकिन बेसिकली जो ट्रेडिशन है वो यही है कि ये चैम्बर में इसका डिसीजन लिया जाता है। तो क्यूरेटिव पिटिशन के बारे में दोस्तों जानने के लिए ये सारी चीज़ें हैं। अब आइए देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। अगला टॉपिक हमारा है नेशनल पार्टी के बारे में। अभी हाल ही में नेशनल पीपल्स पार्टी को जो है वो राष्ट्रीय पार्टी का, नेशनल पार्टी का दर्जा इलेक्शन कमीशन द्वारा दिया गया है। ऐसा होने के साथ जो है वो national people's party north east की पहली पार्टी बन गई है जो कि एक नेशनल पार्टी का दर्जा प्राप्त है। जो नेशनल पीपल्स पार्टी है उसको अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय और नागालैंड में स्टेट पार्टी का दर्जा मिला हुआ है। इसी बेसिस पे इसको नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया है। अभी नेशनल पार्टी के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये हम आगे इस पे बात करेंगे। नेशनल पीपल्स पार्टी जो है वो आठवीं नेशनल पार्टी है भारत की। इसके अलावा जो नेशनल पार्टीज हैं वो है Indian National Congress, Bharatiya Janata Party, Bahujan Samaj Party, Communist Party of India, Communist Party of India Marxist, National Congress Party और ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस। इसके बाद जो है वो नेशनल पीपल्स पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया है। अब आइए बात कर लेते हैं कि वो क्या क्राइटेरिया है जो कि इलेक्शन कमीशन ने सेट किया है, जिसको कि फुलफिल करने के बाद कोई पार्टी नेशनल पार्टी बन सकती है। तो बेसिकली तीन क्राइटेरिया दिए गए हैं इलेक्शन कमीशन द्वारा, और इन तीन क्राइटेरिया में से एक को भी अगर कोई पार्टी फुलफिल करती है तो उसको नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। सबसे पहला जो क्राइटेरिया है उस पर बात करें तो चार या उससे ज़्यादा स्टेट्स में जो जनरल इलेक्शन होता है लोकसभा के लिए या लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए, ये जो जनरल इलेक्शन होता है इनमें टोटल वैलिड वोट्स का छः परसेंट या उससे ज़्यादा किसी पार्टी को मिलता है। साथ ही साथ वो पार्टी लोकसभा में चार या उससे ज़्यादा सीटें इन स्टेट्स में जीतती है। पहली कंडीशन ये है, अगर ये इस कंडीशन को वो फुलफिल करती है, मतलब छः परसेंट टोटल वैलिड वोट्स के छः परसेंट पा जाए और चार सीट जीत जाए इन स्टेट्स में, तो जो है वो नेशनल पार्टी कहला सकती है। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर ये पार्टी जिसको, जो कि नेशनल पार्टी बनना चाहती है, उसको लोकसभा के जनरल इलेक्शन में दो परसेंट सीट्स मिली हैं, मतलब कुल सीट्स का दो परसेंट उसको मिला है, और ये जो कैंडिडेट्स हैं जो दो परसेंट सीट पे आए हैं वो तीन अलग-अलग स्टेट से चुने गए हैं। या तो ये कंडीशन पूरी कर दे, या आखिरी कंडीशन है कि अगर कोई पार्टी चार स्टेट्स में या उससे ज़्यादा स्टेट्स में स्टेट पार्टी का दर्जा प्राप्त है तो उसको नेशनल पार्टी कहा जा सकता है। जो नेशनल पीपल्स पार्टी है उसके बारे में हमने पहले ही बात की कि अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय और नागालैंड, ये चार स्टेट्स में इसको स्टेट पार्टी का दर्जा दिया गया है, तो इसलिए जो है उसको नेशनल पार्टी का दर्जा भी इलेक्शन कमीशन द्वारा दे दिया गया। इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जानने लायक ये है, नोट करने लायक, कि इलेक्शन कमीशन को नेशनल पार्टी को रिकग्नाइज करने का तो पावर है, रजिस्टर करने का पावर है, लेकिन उसको डी रजिस्टर करने का पावर नहीं है। मतलब कि कोई पार्टी अगर नेशनल पार्टी है तो उसको जो है वो सूची से इलेक्शन कमीशन नहीं हटा सकता है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें कवर हो गई। आठवीं नेशनल पार्टी जो है वो नेशनल पीपल्स पार्टी है, नॉर्थ ईस्ट की पहली है ये। चार स्टेट्स में इसको जो है वो स्टेट पार्टी का दर्जा मिला हुआ है। स्टेट, ये चार स्टेट्स हैं अरुणाचल, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड। इसके बाद हमने तीन कंडीशंस की भी बात कर ली, जिनमें से किसी एक को फुलफिल करने पे किसी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जा सकता है। ये कंडीशंस जो हैं वो इलेक्शन कमीशन द्वारा स्थापित की गई हैं। और आखिरी पॉइंट ये हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन को किसी नेशनल पार्टी को डी रजिस्टर करने का हक नहीं है, राइट नहीं है। ये सारी चीज़ें जो है वो इस टॉपिक में कवर हो जाती हैं। आइए अब देखते हैं अगला टॉपिक क्या है। इस टॉपिक में हम, हम बात करेंगे पोस्टल बैलेट के बारे में। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि Delhi असेंबली इलेक्शंस में हाल ही में पर्सन विद डिसेबिलिटी मतलब दिव्यांगजनों को और 80 साल के उम्र से ज़्यादा के लोगों को पोस्टल बैलेट कास्ट करने की सुविधा प्रोवाइड की गई। पोस्टल बैलेट में क्या होता है कि एक electronically transmitted postal ballot paper होता है जो कि वोटर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। उसके बाद जो है वो पोस्ट के माध्यम से इस बैलेट पेपर को वो अपना वोट डाल के वापस कर सकते हैं और उनका वोट जो है वो काउंट हो जाता है। दिव्यांगजनों और 80 साल की उम्र से ज़्यादा के लोगों के लिए पोस्टल बैलेट की सुविधा शुरू होने से पहले ये सुविधा जो है वो सर्विस वोटर्स को अवेलेबल थी। सर्विस वोटर्स कौन होते हैं? सर्विस वोटर्स में इंक्लूड होते हैं आर्म फोर्सेस, मतलब सेंट्रल आर्म फोर्सेस के जो लोग हैं, या आर्मी, आर्मी एक्ट 1950 में जो फोर्सेस इंक्लूडेड हैं उनके जो उनसे संबंधित जो लोग हैं, इसके अलावा जो स्टेट की आर्म्ड पुलिस फोर्स है उसके लोग जो कि स्टेट से बाहर काम कर रहे हैं, या आखिरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऐसे एम्प्लॉय जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के काम से बाहर हैं, इन सारे लोगों को जो है वो पोस्टल बैलेट की सुविधा है। साथ ही साथ प्रॉक्सी वोटर्स की सुविधा है, वो एक किसी को राइट दे सकते हैं कि उनकी जगह पे वोट डाल दे। तो ये दोनों सुविधा अभी तक सर्विस वोटर्स को थी। इस बार Delhi इलेक्शन में प्रोविजन किया गया कि पीडब्ल्यूडी लोगों को और 80 साल से ज़्यादा की उम्र के लोगों को ये सुविधा दी जाए। इसके अलावा अगर बात करें तो जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 है, उसका सेक्शन 62 कहता है कि जो जेल में कैदी हैं उनको पोस्टल बैलेट की सुविधा नहीं दी जाती है। मतलब अगर कोई सज़ा याफ्ता मुलजिम है तो उसको पोस्टल बैलेट से वोट डालने का मौका नहीं मिलेगा, उसका वो राइट छीन लिया जाता है। हाँ, लेकिन प्रिवेंटिव डिटेंशन में अगर कोई आदमी बंद है तो उसको जो है वो पोस्टल बैलेट के थ्रू वोट करने का अधिकार है। तो ये पोस्टल बैलेट के बारे में ज़रूरी जानकारी सारी इतनी कवर हो गई। अब देखते हैं हमारा अगला टॉपिक क्या है। अब हम बात करेंगे सिक्स शेड्यूल के बारे में। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि जो national commission of scheduled tribes है, आर्टिकल 338 ए के अंतर्गत उसने रिकमेंड किया है कि जो लद्दाख की नई यूनियन टेरिटरी बनी है उसको सिक्स शेड्यूल के अंतर्गत ट्राइबल एरिया डिक्लेयर कर देना चाहिए। सिक्स शेड्यूल के बारे में बात करें तो संविधान का जो आर्टिकल 244 है, 244 है, वो कहता है, वो प्रोविजन करता है ऐसे शेड्यूल्ड एरियाज और शेड्यूल्ड और ट्राइबल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। जो सिक्स शेड्यूल है उसमें चार स्टेट्स का बेसिकली जिक्र है। ये चार स्टेट्स हैं असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। जो सिक्स शेड्यूल है वो इन चार स्टेट्स में ट्राइबल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित है। अब आइए बात कर लेते हैं सिक्स शेड्यूल के प्रोविजंस क्या क्या है। सबसे पहला प्रोविजन है ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का। तो ये जो ट्राइबल एरियाज होते हैं इनको ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के रूप में मान्यता दी जाती है। यहाँ पर ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती हैं और ऑटोनॉमस रीज हर ऑटोनॉमस रीजन में एक रीजनल काउंसिल भी होती है और इस रीजनल काउंसिल में 30 मेंबर होते हैं। इस समय देश में ऐसे 10 काउंसिल काम कर रहे हैं। इनकी अगर लेजिस्लेटिव पावर की बात करें तो land, forest, canal water, shifting cultivation, village administration, in inheritance of property, marriage, divorce, social custom, इन सारे मामलों पर ये जो ऑटोनॉमस काउंसिल होते हैं, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट्स होती हैं, ये आ, कानून बना सकती हैं। हाँ, लेकिन ऐसा करने के लिए उनको स्टेट के गवर्नर की राय लेनी पड़ेगी। इनकी जुडिशियल पावर्स की बात करें तो ये जो है वो विलेज कोर्ट बना सकती हैं, विलेज काउंसिल बना सकती हैं।
और ट्राइब्स के बीच में जो आपस के सूट्स या केस होते हैं उन पर जो है वो ये निर्णय ले सकती हैं। इसके बाद जो अगला इनका पावर का एरिया है वो है रेगुलेटरी पावर। तो रेगुलेटरी पावर के अंतर्गत जो है वो ये primary school, dispensary, market, fisheries, सड़क, इन सब चीज़ों के निर्माण और इनके मैनेजमेंट पर जो है वो रूल बना सकती हैं। इसके अलावा ट्राइबल एरियाज़ में मनी लेंडिंग या नॉन ट्राइबल्स, मतलब जो उस ट्राइब से संबंधित लोग नहीं हैं, उनके साथ ट्रेडिंग रिलेशंस कैसे होंगे, इन पर भी रूल बनाना जो है वो ऑटोनॉमस काउंसिल जो होती है उनके अधिकार क्षेत्र के दायरे में है। इसके अलावा टैक्स कलेक्शन भी जो है वो ये ऑटोनॉमस रीजनल काउंसिल करती हैं। लैंड रेवेन्यू वगैरह ये जो है वो ले सकती हैं और कुछ स्पेसिफाइड टैक्सेस हैं जिनको ये इम्पोज भी कर सकती हैं। तो ये सारी पावर्स जो हैं वो सिक्स शेड्यूल के अंतर्गत जो है वो ट्राइबल एरियाज में दी जाती हैं। और जो national commission of scheduled tribe है उसने अपील की है कि लद्दाख को भी जो है वो इसी तरह के ट्राइबल एरिया में ट्राइबल एरिया उसको बना दिया जाए, जिससे कि क्या होगा कि वहाँ पर भी एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बन जाएगा, ऑटोनॉमस काउंसिल बन जाएंगे, वहाँ के लोगों के हाथ में पावर चली जाएगी वहाँ के बारे में निर्णय लेने की, डेवलपमेंट के बारे में निर्णय लेने की। तो ये सारी चीज़ें जो है वो सिक्स शेड्यूल के बारे में हमने देख ली। अब आइए देखते हैं हमारा अगला टॉपिक क्या है। अब हम बात करेंगे एक्टिंग चीफ जस्टिस के बारे में। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी एक डिसीजन दिया जहां पर कि उसने कहा कि अगर कोई एक्टिंग चीफ जस्टिस से रिटायर होता है, किसी हाई कोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस से रिटायर होता है, तो उसको रेगुलर चीफ जस्टिस की पेंशन जो है वो नहीं मिलेगी, उसको नॉर्मल जज की ही पेंशन मिलेगी। तो अब इस बारे में अगर डिटेल में चर्चा करें तो आर्टिकल 223 संविधान का वो ये कहता है कि प्रेसिडेंट के पास शक्ति है कि वो हाई कोर्ट के किसी जज को उस हाई कोर्ट का एक्टिंग चीफ जस्टिस बना सकता है। इसी तरह आर्टिकल 126 में प्रेसिडेंट को ये शक्ति दी गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट के किसी जज को acting chief justice of India नियुक्त कर सकता है। इसके लिए कंडीशंस हैं जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के मामले में एक ही हैं। कंडीशंस क्या हैं? अगर चीफ जस्टिस का ऑफिस खाली है, मतलब कि उस पर कोई अभी उस पोस्ट पर नहीं बैठा हुआ है, या जो चीफ जस्टिस हैं वो टेम्पररीली जो है वो एब्सेंट हैं किसी काम से, किसी कारणवश अपनी जो है वो जिम्मेदारियों का निर्वहन नहीं कर पा रहे हैं। ये तीन कारण जो है वो होते हैं, मतलब कि ऑफिस वेकेंट है, जो सीट होल्डर है वो एब्सेंट है, या unable to perform his duty as chief justice. ये सारी कंडीशंस में फुलफिल होती हैं। इस टॉपिक में जानने के लिए इतना ही। ये दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, आर्टिकल 223, आर्टिकल 126। इसके अलावा कंडीशंस मैंने आपको बता दी। ये सारी चीज़ें जो है वो एक्टिंग चीफ जस्टिस के टॉपिक के अंदर कवर हो जाती हैं।
तो दोस्तों ये एक्टिंग चीफ जस्टिस जो है वो ये हमारा आज के वीडियो का आखिरी टॉपिक था। पॉलिटी में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो लगभग यही हैं, सारी चीज़ें कवर हो गई, सत्रह टॉपिक्स इसमें हो गए। इसके साथ हमारे सीरीज़ के चार वीडियोस ख़त्म हो गए। इसके बाद अगले वीडियो में हम लोग जो है वो इससे आगे बढ़ेंगे, मतलब कि गवर्नमेंट स्कीम्स हमने कर ली, नेशनल इश्यूज हमने कर लिए हैं, पॉलिटी हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये ख़त्म कर लिया। इसके आगे जो है वो अगले वीडियो में हम लोग कोशिश करेंगे कि पंद्रह बीस और टॉपिक कर लें। अ, कोशिश ये रहेगी कि ओवरऑल जो है वो अस्सी से सौ टॉपिक हो जाएं, जिससे कि क्वेश्चंस फंसने के, क्वेश्चंस आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आज का वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं दोस्तों, अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। Take care.